हेलो फूडीज, तो मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आज मैं बहुत ही टेस्टी डिश लेके आई हूँ आपके लिए और ये है बिहार की ऑथेंटिक डिश जिसका नाम है सत्तू के पराठे, उसके साथ डिलीशियस सा रायता और हाँ बहुत ही टेस्टी सा चोखा। चोखे को अगर आप मेरे तरीके से एक बार बनाएंगे ना, मेरी गारंटी है आप अगेन इसको इसी तरीके से बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी डिश होने वाली है। ये जो थाली है ना, ये बिहार में बहुत ज़्यादा फेमस है। देखो लिट्टी चोखा तो आपने कई बार खाया होगा, लेकिन आप एक बार इस सत्तू के पराठे को बनाएंगे ना तो मेरी गारंटी है कि आपको लिट्टी चोखा भी ना इसके आगे कुछ नहीं लगेगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट कि मैंने इसे कैसे बनाया है, और हाँ इसको लास्ट तक देखना, तभी आपको पता चलेगा कि इसे मैंने कैसे बनाया है। तो चलिए सबसे पहले हम बूंदी के रायते को बना लेते हैं। तो दही मैंने यहाँ पे लिया है और घर का दही लिया है। दही को हम गाढ़ा कैसे जमाएं घर पर, बिल्कुल फैट फ्री दही है। तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, इससे आपको बिल्कुल अच्छे से पता चल जाएगा कि हम दही को घर पे बिल्कुल गाढ़ा कैसे जमा सकते हैं। मैं इसकी लिंक डाल दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो ये घर का दही है और दही यहाँ पे मैंने फ्रेश लिया है, ज़्यादा खट्टा नहीं लिया है। तो इसको मैं बहुत अच्छे से फेंट रही हूँ, थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। इसको मैं बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, लेकिन बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। अब यहाँ पे कुछ मसाले डालेंगे। तो भुना जीरा डाला है मैंने, थोड़ी सी लाल मिर्ची, चाट मसाला और काला नमक, और थोड़ा सा मैंने डाला है सिंपल नमक। मैं काले नमक को ज़्यादा ही डालती हूँ रायते में, और जो सिंपल नॉर्मल नमक होता है ना उसको थोड़ा सा कम डालती हूँ। मुझे काले नमक का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और बूंदी को मैं पानी में हमेशा भिगा के डालती हूँ। इसका कारण हमेशा ये रहता है कि बूंदी में जो एक्स्ट्रा ऑयल रहता है वो भी निकल जाता है। दूसरी बात है कि जो बूंदी हमारी कभी-कभार तीन चार दिन पुरानी रहती है तो भिगा के ना मुझे थोड़ा ठीक लगता है और इंस्टेंट रायता हमारा बन जाता है। तो रायता तो बन गया है। अब इसमें हम लगाएंगे बहुत ही शानदार सा तड़का। तो मैं आग वाला तड़का लगाती हूँ क्योंकि जो इसमें आग का तड़का लगता है ना उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो बिल्कुल आधी चम्मच घी लिया है, उसमें जीरा डाला है और डाली हींग। तो देखो अभी दाड़ू में आग नहीं लगी, जैसे ही हम थोड़ा सा टेढ़ा करते हैं ना दाड़ू को, इसको मैं दाड़ू बोलती हूँ, तो ये मतलब चम्मच में बहुत अच्छे से आग लग जाती है। और जो इसका धुआं जब लगता है हमारे रायते में तो इसका बहुत ही स्मोकी फ्लेवर आता है रायते में और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो रायता बन गया है। अब ना हम पराठे का आटा लगाएंगे। तो जैसे हम नॉर्मल पराठे के आटे को लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही लगाना है। बस आटे में थोड़ा सा नमक डाला है, ज़ीरा डाला है और बिल्कुल सॉफ्ट डो लगाना है इसका। तो जैसे हम नॉर्मल आटा है इसको गूँथ लेंगे।
तो देखिए आटा सब लोग नॉर्मल गूंथते ही हैं, तो मैंने इसको गूंथते हुए नहीं बताया है आपको, बिल्कुल रोटी की तरह सॉफ्ट आटा इसको लगा लेना है। अब क्या करेंगे, चोखे की तैयारी करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले मैं बैगन में कट लगा रही हूँ। कट लगा के देखो, मैंने खोल के देखा था, क्योंकि अगर इसमें कीड़े होंगे तो हमको पहले ही पता चल जाएगा। और उसके बाद एक जो कटा हुआ भाग है इसमें हम बहुत अच्छे से लहसुन को डालेंगे। इससे क्या होता है ना, जो बैगन होता है वो बादी नहीं करता है, मतलब जिनको बादी की प्रॉब्लम होती है वो, क्योंकि लहसुन काफ़ी गर्म होता है तो आपको बादी की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब मैं क्या करूँगी ना, इन बैगन में मैं अच्छे से ऑयल लगा रही हूँ, जिससे क्या होता है ना कि छिकला बहुत अच्छे से निकल जाता है। उसके बाद हम इसको आग में अलट पलट के बहुत अच्छे से भून लेंगे। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी कि छिकल निकालने के लिए बहुत से लोग पानी का यूज़ करते हैं, तो पानी का आप यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना, नहीं तो जो चोखे का मतलब जो आपका चोखा बनेगा ना वो बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनेगा। क्योंकि गांव में जो चोखा हम बनाते हैं या जो भी चीज़ें बनाते हैं वो बिल्कुल डायरेक्ट आग में बनाते हैं, तभी उनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसलिए आपको गरम-गरम इनके छिकलों को निकालना है। और देखिए मैं किस तरीके से निकाल रही हूँ, आप चाकू की सहायता से भी निकाल सकते हैं, लेकिन ये बहुत अच्छे से निकल जाते हैं। इसी तरीके से अब मैं टमाटर को भी बहुत अच्छे से भून लूँगी। और टमाटर पर भी मैंने बहुत अच्छे से पहले ऑयल लगा लिया था। इससे क्या होता है ना, इनका छिकल बहुत आसानी से निकल जाता है। तो ये बहुत अच्छे से मैंने भून लिया है। अब क्या करेंगे, इनको हम बीच में से काट के लहसुन को अच्छे से निकाल लेंगे। देखिए कट लगाने के कई फ़ायदे हैं, आप इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं। दूसरी बात है, आपको पता भी चल जाता है कि आपका बैगन तो ख़राब नहीं है। तो लहसुन को साइड में निकालने का कारण ये है कि ताकि हम लहसुन को अच्छे से कूट लें अलग से और इसमें अच्छे से वो मिक्स भी हो जाएंगे। अब हम टमाटर के छिकल भी निकाल लेंगे। देखिए कितनी आसानी से ये निकल जा रहे हैं, क्योंकि मैंने इनमें भी तेल लगाया था। तेल लगाने के बाद क्या होता है कि छिकल आसानी से बिल्कुल निकल आता है और बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती इनको निकालने में। अब क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे या आप कोई बर्तन भी ले सकते हैं और एक मैशर की सहायता से हम बैगन को बहुत अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहे तो हाथ से भी इसको कर सकते हैं, लेकिन मुझे मैशर से ना कुछ ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये पाव भाजी वाला मैशर है, अगर आपके पास नहीं हो तो आप किसी कटोरी, ग्लास, उससे भी इसको बहुत अच्छे से मैश कर सकते हो। अब हम क्या करेंगे ना, उबले हुए आलू का यूज करेंगे। अगर आप लोग के घर में कोई डायबिटिक है, यानी किसी को डायबिटीज़ है, तो आप यहाँ पे आलू का इस्तेमाल ना करें। लेकिन चोखे में जो ऑथेंटिक चोखा होता है ना, उसमें आलू डलता ही डलता है और इससे जो टेस्ट है ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। अब जो हमारे भुने हुए टमाटर है ना, वो इसमें हम डाल लेंगे। तो देखो टमाटर भुनने से क्या होता है कि इसका जो कच्चापन है वो चला जाएगा और टमाटर बहुत अच्छे से हमारे चोखे में मिक्स हो जाएगा। इसीलिए मैं टमाटर को भी हमेशा भून लेती हूँ, जिससे हमारे चोखे का टेस्ट जो है वो और ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है।
अब क्या करेंगे, इसमें हम कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे बिल्कुल बारीक और धनिया। तो धनिया तो श्रद्धा अनुसार डालना है, जितना आप धनिया इसमें डालोगे ना, सच बता रही हूँ, उतना ही अच्छा फ्रेश इसमें टेस्ट आएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। यहाँ स्वाद के अनुसार नमक और लाल मिर्ची डाली है। मैं यहाँ पे प्याज का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसमें प्याज बहुत पसंद है, नींबू डाल रही हूँ। अगर आप लोग चोखे को कुछ देर रख के खाएं, मतलब दो से तीन घंटे भी अगर आप इसे रख रहे हैं तो इसमें प्याज ना डालें। जब आपको खाना हो तभी डालें, नहीं तो प्याज की भी स्मेल आने लगती है। और हाँ, कच्चा सरसों का तेल इसमें आपको डालना है क्योंकि ऑथेंटिक चोखा इसी तरीके से बनता है, इसमें कच्चे सरसों का तेल डलता है। अगर आपको कच्चे सरसों का तेल खाने में प्रॉब्लम है तो आप पहले तेल को बहुत अच्छे से गर्म कर लें और उसके बाद उसको ठंडा करने के बाद उसमें डाल सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पे कच्चे तेल का इस्तेमाल किया है। उसके बाद डाला है ढेर सारा धनिया। मैंने आपको बताया था ना, जितना इसमें धनिया डलेगा उतना ही ये टेस्टी बनेगा। तो डिलीशियस सा यम्मी सा चोखा बनके हो गया है हमारा रेडी। तो हमारा चोखा बनके रेडी हो गया है। इसको आप चपाती, पराठे किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अब पराठों के लिए हम स्टफिंग बना लेते हैं। स्टफिंग के लिए यहाँ पे मैंने लिया है सत्तू। ये मार्केट में बहुत इजी अवेलेबल है, नहीं है अगर आपके यहाँ पे तो जो भुना चना आता है उसी का ये पाउडर है। आप इसको मिक्सी ग्राइंडर में पीस के छान के यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाली है और बिल्कुल अच्छे से कुचला हुआ लहसुन डाला है और उसके बाद डाली है बारीक कटी हुई प्याज। उसके बाद हम लोग डालेंगे इसमें नींबू का रस, लाल मिर्ची, नमक, थोड़ी सी डालूंगी यहाँ पर काली मिर्ची। देखिए मिर्ची और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए, जितना आपके घर में खाते हो। मेरे घर में थोड़ा चटपटा खाते हैं इसलिए मैंने इसे चटपटा बनाया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे आम के अचार का मसाला डाला था और उसका तेल डाला था। धनिया डाला है, इसको अच्छे से मिक्स करना है, मुट्ठी बांध के देखना है। अगर ये मुट्ठी नहीं बध रही है तो थोड़ा सा आप अचार का मसाला या तेल और डाल सकते हैं। अब क्या करेंगे ना, जो हमने पराठे के लिए आटा गूंथा था उसमें से एक लोई तोड़ेंगे। थोड़ी सी लोई को मोटा रखना है और इस तरीके से हमें इसमें करना है एक गोल आकार और उसके बाद इसमें हमें स्टफिंग को भरना है। देखिए आटे को आपका सॉफ्ट होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो हमारी स्टफिंग है वो सूखी है और जो आटा है अगर हमारा सॉफ्ट नहीं होगा तो जो आपका पराठा है वो बेलते समय फट जाएगा। इसका आपको विशेष ध्यान रखना है, इसलिए आपका जो डो है यानी कि आपका जो पराठा का आप आटा गूंथ रहे हैं इसको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट गूंथना है, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि जो आपकी स्टफिंग भुरभुरी हो रही है, मतलब मुट्ठी सी नहीं बन रही है, तो आप इसमें अचार का मसाले को और डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने पराठे को अच्छे से बेल लिया है और इसको डाल दिया है तवे पे। तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए और उसके बाद इसे पलट देंगे। और मैं अब इसमें लगाऊंगी सरसों का तेल। अगर आप सरसों का तेल पसंद नहीं करते हैं तो आप इसमें घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और वेजिटेबल ऑयल यानी कि रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे ये वाले पराठे सरसों के तेल के साथ ज़्यादा पसंद आते हैं और मैंने बना के भी देखे थे, इसमें ये बहुत अच्छे लग रहे थे।
एक चीज़ आपको और बोलूँगी कि इनको बनाते समय जब भी आप स्टफिंग भरें तो बहुत ज़्यादा ओवर ना भरें, नहीं तो तब भी ये फट जाएंगे। देखिए हमारे टेस्टी से सत्तू के पराठे, चोखा और रायता बनके हो गया है रेडी। इसको एंजॉय कीजिए, इसको आप डिनर लंच कभी भी खा सकते हैं। ये इतने टेस्टी है कि इसको खाने के बाद ना आप सब कुछ भूल जाएंगे। तो आपको अगर ये मेरी video पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस video को प्लीज़ लाइक करें अगर आपको ये पसंद आई हो। अगर आपने अभी तक मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ साथ इसके बगल में एक बेल आइकन बटन होता है, उसको भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी लेटेस्ट video जल्दी से जल्दी मिल सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए bye, take care and thank you.